Principles of Systematics module 196, Coelomate, Acoelomate and Pseudocoelomates. Animals की क्लासिफिकेशन का एक और तरीका ये है कि हम उनको सिलोम की प्रेजेंस या एब्सेंस की बेस के ऊपर या जो सिलोम की टाइप है उसकी बेस के ऊपर क्लासिफाई करें। तो सिलोम की प्रेजेंस या एब्सेंस या उसकी टाइप जो है उसकी बेस के ऊपर हम एनिमल्स को तीन कैटेगरीज के अंदर डिवाइड करते हैं। ये जो तीन कैटेगरीज हैं इनके अंदर Acoelomates, Coelomates और सूडोसीलोमेट्स शामिल हैं। अब इन टाइप्स को समझने से पहले ज़रूरी है कि हमें ये मालूम हो कि सिलोम क्या है, सिलोम को हम कैसे डिफाइन करते हैं। सिलोम बेसिकली एक बॉडी कैविटी है। अब क्या तमाम बॉडी कैविटीज को हम सिलोम कह सकते हैं? नहीं। सिलोम जो है ये एक स्पेसिफिक बॉडी कैविटी है। अगर इस स्लाइड के अंदर हम देखें तो ये गट है, ये डाइजेस्टिव सिस्टम है और ये बॉडी वॉल है। अगर ये हमारी बॉडी वॉल है, ये गट है, तो इस बॉडी वॉल और गट के दरमियान में ये जो स्पेस होती है इसको हम सिलोम का नाम देते हैं। तो coelom is basically a space between body wall and alimentary canal. अब एक जो ट्रू सिलोम है उसके कुछ करैक्टर्स हैं। अगर एक एनिमल की जो सिलोम है वो इन तमाम करैक्टर्स के ऊपर पूरा उतरती है, उसकी मीजोडर्मल लाइनिंग है, जो रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर्स हैं या एक्सक्रीटरी स्ट्रक्चर्स हैं, उसका इस सिलोम के साथ कोई रिलेशन है, तो अगर एक सिलोम इन तमाम करैक्टर्स को फुलफिल करती है तो ऐसी सिलोम को हम ट्रू सिलोम कहते हैं। और अगर सिलोम मौजूद है, बॉडी कैविटी मौजूद है, लेकिन वो इन करैक्टर्स के ऊपर पूरा नहीं उतरती, इसके अंदर ट्रू सिलोम के करैक्टर्स मौजूद नहीं है, तो ऐसी जो सिलोम होगी इसको हम फॉल्स सिलोम या सूडो सिलोम कहेंगे। तो इस सिलोम की प्रेजेंस की बेस के ऊपर हम एनिमल्स को तीन कैटेगरीज के अंदर डिवाइड करते हैं। पहली जो कैटेगरी है वो Acoelomates. Acoelomates बेसिकली ऐसे एनिमल्स हैं जिनके अंदर सिलोम मौजूद ही नहीं होती। फॉर एग्जाम्पल अगर हम सिलेंट्रेट्स की बात करें, जिनको निडेरियंस भी कहते हैं, इसी तरीके से प्लेटीहेलमिन्थीस जो कि इन्वर्टिब्रेट का एक फाइलम है सिलेंट्रेट्स की तरह, तो ये ऐसे एनिमल फाइलम हैं जिनके अंदर सिलोम मौजूद नहीं है, इस वजह से इनको हम Acoelomates का नाम देते हैं। अगर हम Coelomates की बात करें तो ये ऐसे एनिमल्स हैं जिनके अंदर ना सिर्फ सीलोम मौजूद है बल्कि ट्रू सीलोम मौजूद है, यानी सीलोम के जो करैक्टर्स होने चाहिए, जो फीचर्स होने चाहिए, वो इन एनिमल ग्रुप के अंदर मौजूद होते हैं। अब जो ट्रू सीलोमेट एनिमल्स हैं उनके अंदर कौन कौन से एनिमल फाइलम आते हैं? इनके अंदर मोलस्क, फाइलम मोलस्का इसके अंदर आता है, एनिलिड्स जो कि एनिलिडा फाइलम से बिलोंग करते हैं, इसी तरीके से आर्थ्रोपोड्स आर्थ्रोपोडा फाइलम से, इसी तरीके से इकाइनोडर्म्स और इसके अलावा जो वर्टिब्रेट्स हैं ये भी सीलोमेट एनिमल्स हैं। इनके अंदर जो सीलोम मौजूद है वो ट्रू सीलोम है। अब कुछ एनिमल्स ऐसे हैं जिनके अंदर सीलोम तो मौजूद है लेकिन एक ट्रू सीलोम के जो करैक्टर्स होने चाहिए वो सीलोम इन करैक्टर्स के ऊपर पूरा नहीं उतरती। जो उसकी करैक्टरिस्टिक्स हैं वो सारी करैक्टरिस्टिक्स इस सीलोम के अंदर मौजूद नहीं है। जैसा कि अगर हम नीमाटोड्स की बात करें तो नीमाटोड्स की जो सीलोम है ये फॉल्स सीलोम है, इसको हम सूडो सीलोम कहते हैं। इस वजह से इस ग्रुप के एनिमल्स को हम सूडो सीलोमेट एनिमल्स का नाम देते हैं। तो नीमाटोडा जो फाइलम है ये सूडो सीलोमेट की एक एग्जाम्पल है, क्योंकि ये जो सीलोम है ये फॉल्स सीलोम है। तो हमने देखा कि सीलोम की प्रेजेंस या एब्सेंस की बेस के ऊपर हमने एनिमल्स को तीन कैटेगरीज के अंदर डिवाइड किया। हमने ये कहा कि सीलोम एक बॉडी कैविटी है between body wall and alimentary canal. आमतौर पर इसकी जो इनर साइड है वहां पे मीजोडर्म की लाइनिंग मौजूद होती है। अब ऐसे एनिमल्स फाइलम जिनके अंदर सीलोम नहीं होती उनको हम Acoelomates कहते हैं, जैसा कि हमने सिलेंट्रेट्स और प्लेटीहेलमिन्थीस की बात की। और ऐसे एनिमल्स जिनके अंदर एक सीलोम मौजूद है और वो सीलोम के तमाम जो फीचर्स हैं उनको पूरा करती है, तो इसको हम Coelomates एनिमल का नाम देंगे, जैसा कि मोलस्का फाइलम है, एनेलिडा है, आर्थ्रोपोडा है, इकाइनोडर्मेटा है और वर्टिब्रेट्स भी इसके अंदर शामिल हैं। इसी तरीके से हमने कहा कि अगर सिलोम मौजूद है लेकिन ये जो सिलोम है इसके तमाम करैक्टर इसके अंदर मौजूद नहीं है जो कि ट्रू सिलोम के अंदर मौजूद होते हैं, तो ऐसी सिलोम को हम फॉल्स सिलोम या सूडो सिलोम कहेंगे। और ऐसे एनिमल्स जिनके अंदर इस किस्म की सिलोम होगी उनको सूडो सिलोमेट एनिमल्स कहेंगे, जैसा कि नीमाटोड्स हैं।